हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRB group D exam date official notice 10 अक्टूबर से ग्रुप डी एग्ज़ाम। आप लोग जान रहे हैं कि मैक्सिमम यूट्यूबर्स कह सकते हैं 99% यूट्यूबर्स जो है कह रहे थे 10 जून तक ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा और जुलाई लास्ट वीक में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। लेकिन मैं आपको शुरू से क्या करता फ्रेंड्स कि अभी एग्ज़ाम की कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है। मैं 15 अगस्त तक गारंटी ले सकता हूं कि 100% बिल्कुल इम्पॉसिबल है। उसके बाद का थोड़ा सा पॉसिबिलिटी मतलब बनते जाएगा, बट उसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है। हमसे क्या बोला था कि कम से कम आप अक्टूबर मान करके चलो, या फिर अक्टूबर से बहुत पहले होता है तो सितंबर लास्ट वीक मान करके चल सकते हो। यानी कहीं ना कहीं मैं बार बार आपको अक्टूबर का ही इंडिकेट कर रहा था और इसके साथ साथ अगले साल का भी इंडिकेट कर रहा था कुछ कंडीशन की वजह से। ठीक है, क्या कंडीशन था कि जब टीसीएस अगर सेलेक्ट होती है फाइनली, जबकि आप जानते हैं टीसीएस वाला कोई कंपनी है भी नहीं, बट बीच में बहुत सारी अफवाहें फैलाई गई। कभी कुछ यूट्यूबर मतलब एनएससीआईटी को लेकर अफवाह फैलाया, फिर किसी ने एमईएल को लेकर अफवाह फैलाया, मतलब और भी कुछ कंपनी का अफवाह फैलाया गया, बट कहीं कोई सिलेक्शन अभी तक हुआ नहीं था। बस वो लोग क्या थे, फाइट में थे। कोई टेक्निकल बीट तक पहुंचा था, कोई फाइनेंशियल बीट तक पहुंचा था, बट फाइनल किसी का सिलेक्शन आज तक नहीं हुआ था। आप लोग सिंपल सी बात ये समझ लो, जब 23 फरवरी को एग्जाम होने जा रहा था, अगर उस टाइम एनएससीआईटी का सिलेक्शन हो चुका था तो फिर दोबारा इन्हें टेंडर करने की क्यों जरूरत पड़ी? खुद कॉमन सेंस यूज़ करो, ठीक है। तो उस टाइम तक भी आपका टीसीएस कहीं भी नहीं था, महज कुछ यूट्यूबर्स फेक अफवाह फैला दिए और आप लोग गुमराह हो गए। और अभी भी ये लोग अफवाह फैलाए जुलाई में एग्जाम होगा, बट जुलाई में कहीं से भी कोई एग्जाम नहीं हो रहा है और नहीं 10 जून तक कोई नोटिस आया। फिर आप लोग कमेंट बॉक्स में बार पूछ रहे हैं सर ऑफिशियल नोटिस कब आएगा, बहुत से यूट्यूबर बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि एग्जाम तो अक्टूबर में होना है, लेकिन बहुत जल्द नोटिस आएगा, इसके पीछे क्या सच्चाई है? तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ नोटिस की सच्चाई बताने वाला हूँ। 10 जून तो उन लोगों की डेट बीत चुकी है, कोई नोटिस नहीं आई है, लेकिन मैं एक बात बता दूँ, एक नोटिस जरूर आने वाला है RRB group D exam date को लेकर, लेकिन उसमें ये बात बिल्कुल नहीं मेंशन रहेगा कि आपका एग्जाम 25 जुलाई से है या फिर 26 जुलाई से है, 27 जुलाई, 28 जुलाई, मतलब जुलाई में एग्जाम नहीं होगा, ये बात बिल्कुल मेंशन नहीं रहेगा। क्या मेंशन रहेगा मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। कह सकते हैं एक तरफ से मतलब कि ये एक इंटरनल खबर है। जैसे मैं कुछ इंटरनल खबर उधर बीच में दिया था जो सही निकले थे, आपको मालूम होगा एक मीटिंग हुआ था सी बी टी वन रिजल्ट को लेकर के, और जो मीटिंग मतलब कहीं मीडियम आई नहीं थी। मैं बोला था आज मीटिंग हो चुका है, ऐसे ऐसे लोग करेंगे, और एग्जैक्ट आप सेम चीज़ अगले दिन न्यूज़पेपर में देख भी लिए थे। ठीक, अगले दिन नहीं, दो दिन बाद से दो न्यूज़ में आया था, मतलब एक दिन लोगों को विश्वास नहीं हुआ, कहीं न्यूज़ में कैसे बोले मीटिंग हुआ, ये हुआ वो हुआ, तो दो दिन बाद आपकी न्यूज़ में देखने को मिल गया खा रेलवे में सच में ऐसा मीटिंग हुआ है। तो फ्रेंड्स ऐसा ही कुछ मीटिंग हुआ है ग्रुप डी एग्जाम पोस्टपोनमेंट को लेकर के। वैसे लोग पोस्टपोन अगर वर्ड नहीं यूज़ करते तो भी काम चल सकता है, क्योंकि ये कोई एग्जैक्ट डेट नहीं दी है, बस बोले जुलाई से करा सकते हैं, वो भी 10 मार्च के नोटिस में। और 10 मार्च की नोटिस किस बेस पर आई थी आप भी जानते हैं, वो भी चर्चा कर लेंगे फिर से डिटेल में। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपसे ये कहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत से लोग पहली बार विजिट किए होंगे, नहीं जानते होंगे इस चैनल के बारे में कि कैसे इन्फॉर्मेशन दिए जाते हैं, कैसे इन्फॉर्मेशन नहीं दिए जाते हैं। अगर आपको पता करना है मेरे पुराने वीडियोस खुद ओपन करके चेक कर लीजिए। मैं कभी भी जुलाई का सपोर्ट नहीं किया हूँ, ना ही इससे पहले किसी एग्जाम डेट का सपोर्ट किया हूँ।
यही मेरे चैनल की सच्चाई है। तेईस फरवरी को भी मैं लगातार बोल रहा था कि अब एग्जाम तेईस फरवरी से नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है, और एग्जैक्टली नहीं हुआ। और एजेंसी को लेकर के भी मैं लगातार आपसे करता कंफर्म कि फ्रेंड टीसीएस के अलावा कोई एजेंसी एग्जाम नहीं करा सकती है। लेकिन बीच में बहुत सारी अफवाहें फैलाई गई, कुछ लोग नए कोर्सेज भी स्टार्ट कर दिए एन पैटर्न पर, ये वो मतलब बहुत कुछ कर दिए। लेकिन मैं एक बात पर टिका रहा कि टीसीएस के अलावा कोई एग्जाम नहीं करा सकती है। तो फ्रेंड्स चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ साथ बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए ताकि आपको लगातार नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख सके। ठीक है फ्रेंड्स, इसके साथ साथ अगर अभी तक आपने हमारे ऐप को डाउनलोड नहीं किया है Target with Vinay Nirbheek, इसको जरूर डाउनलोड कर लें। इसका जो मतलब लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ डायरेक्टली आप प्ले स्टोर पर सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, आप सर्च कर मतलब सुइटेबल पाते हैं, सर्च करके डाउनलोड करिए, या फिर लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और कमेंट बॉक्स में भी। इसके साथ साथ फ्रेंड्स आप लोग जान रहे हैं कुछ हमारे कोर्सेज हैं जो ntpc cbt 2 में बहुत अच्छे यूजफुल साबित हुए हैं, बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो ऐसा ही है कि ग्रुप डी का अल्टीमेट कोर्स है जिसका कॉस्ट पहले five thousand five hundred fifty five था, लेकिन आप ही लोग की डिमांड पर मात्र नाइन नाइन नाइन्टी नाइन का कर दिया गया। और जो लोग आज दोपहर तक परचेज कर लिए उन्हें फोर्टी परसेंट का स्पेशल ऑफ भी मिला था। मैं बोला था आज दोपहर बारह बजे तक वो कूपन था, ठीक है, उसकी वैलिडिटी ओवर हो चुकी है, लेकिन फिर भी आप इसे नाइन नाइन्टी नाइन में अभी परचेज कर सकते हैं। अभी इसका प्राइस इंक्रीज नहीं किया गया है, तो जो लोग अभी तक परचेज नहीं किए जरूर परचेज कर लें, क्योंकि मैं बता दूं ग्रुप डी में मतलब इससे बाहर कोई क्वेश्चन जाने वाला नहीं है, बिल्कुल ये फुल कोर्स है। ठीक है, इसमें वीडियो क्लासेस मिलेंगे आपको, कुछ पीडीएफ्स मिल जाएंगे, कुछ क्विज वगैरह भी सब कुछ यहाँ पे मिल जाएंगे आपको। ना मात्र सिर्फ केवल नाइन नाइन्टी नाइन में पूरा फुल कोर्स आपको मिल जा रहा है। इसकी तारीफ मतलब जितनी करो उतनी कम है। आप खुद देख सकते हैं इसमें कितना लाइक है, थ्री फोर्टी नाइन लाइक है। आप समझ सकते हैं यानी कि इसकी कितनी वैल्यू है और ये कितना यूजफुल है, मुझे एक्स्ट्रा बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इसके साथ साथ फ्रेंड्स जो लोग कह रहे हैं कि मुझे हिंदी नहीं आती है, मुझे इंग्लिश में सेम कोर्स प्रोवाइड करा दो, तो सेम यही फ्रेंड्स ये इंग्लिश में है। अभी ये नया लॉन्च किया गया इसलिए ये लाइक्स कम थे, केवल एटीन लाइक्स दिख रहे हैं। ठीक है, लेकिन सेम कोर्स ये भी है, इसमें क्या है, ये तेलुगु प्लस इंग्लिश में है। ठीक है, इसका भी कॉस्ट नाइन नाइन्टी नाइन इसमें देख सकते हैं, फोर सेवेंटी फोर वीडियोज है, थर्टी वन फाइल्स हैं, सिक्सटीन टेस्ट हैं। ठीक है, तो ये भी बिल्कुल सेम कॉस्ट पे जो इंग्लिश में चाहते हैं इंग्लिश में या फिर तेलुगु तमिल चाहते हैं वो भी ले सकते हैं। और फ्रेंड्स सबसे बड़ा चीज़ जो सी बी टी टू में तहलका मचा दी है, ये फ्रेंड्स ये मॉक टेस्ट, मतलब कि इसकी तो बात ही अलग है। इसका कॉस्ट यहाँ वन नाइन्टी नाइन लिखा, लेकिन आप जानते हैं कॉस्ट इसका बहुत ज़्यादा है, नाइन नाइन्टी फाइव है। क्यों? क्योंकि ये अभी तक के सारे एग्जाम में नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन दिए हैं, मतलब यहीं से। ठीक है, और जो लेवल थ्री का एग्जाम अभी हुआ है और चौदह तारीख वाला, उसमें वन ट्वेंटी फुल क्वेश्चंस यहीं से मिल गए थे। इसके केवल एक मॉक, एक मॉक्स में पूरे मॉक्स में मिला के इसमें केवल ट्वेंटी नाइन मॉक्स है फ्रेंड्स, ऊपर लिखा two fifty plus mocks, but ऐसा नहीं केवल ट्वेंटी नाइन मॉक्स है, और इन्हीं ट्वेंटी नाइन मॉक्स में से ही घूम फिर के क्वेश्चंस आ रहे हैं, चाहे आपका सी बी टी वन हुआ या फिर सी बी टी टू का कोई भी लेवल हुआ, नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन एकदम एक्जैक्टली आपको मिल जा रहे हैं। केवल चौदह तारीख वाले पेपर में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मिल गए थे, तो उस दिन लोग वन फिफ्टीन प्लस भी करके आए हैं, और बाकी दिन तो लोग नाइन्टी प्लस करके आए ही आए हैं, मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट प्लस तो करके आए ही आए हैं, चाहे मैथ्स हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे जीएस पर्सन हो, कोई पर्सन ओवरऑल मिला करके।
तो फ्रेंड्स इसकी भी जितनी तारीफ की जाए कम है और ये कॉस्ट इसका आगे बढ़ता ही जाएगा क्योंकि इसका डिमांड बढ़ता जा रहा है। ठीक है, मैं बताता हूँ दो केस होता है सेलिंग बढ़ने पर, या तो कॉस्ट डाउन कर देता है, प्रॉफिट हमें ज़्यादा मिल चुका है, या फिर कॉस्ट बढ़ा देता है क्योंकि सेलिंग हो ही रही है, जानने कॉस्ट बढ़ाएंगे तभी लोग परचेस करेंगे ही करेंगे क्योंकि इसकी डिमांड है, ये यूजफुल साबित हो रहा है। तो मैं कितना भी दाम बढ़ा दूंगा लोग परचेस करेंगे करेंगे क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपसे यही कहूँगा जल्द से जल्द परचेस कर लें, अदरवाइज नाइन नाइन्टी फाइव से भी इसका अधिक दाम हो सकता है। जो लोग परचेस नहीं किए मौके को मत गंवाएं, और जो लोग कूपन कोड रहते हैं परचेस कर ले उनको तो फोर्टी परसेंट ऑफ मिल गया, लेकिन कूपन कोड तो अभी नहीं है अवेलेबल। ठीक है, लेकिन नाइन नाइन्टी फाइव मिल रहा है, ये भी कह सकते हैं एक ऑफर ही है क्योंकि इसके बाद इसका दाम बढ़ने वाले से जरूर परचेस कर लें फ्रेंड्स। ठीक है, ऐसे मौके बार बार नहीं आएंगे। और सबसे पहले आप लोग ऐप जरूर डाउनलोड कर लें क्योंकि वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और बहुत सारे फ्री स्टडी मटेरियल मिलेंगे, फ्री कोर्सेज मिलेंगे, फ्री मॉक टेस्ट वगैरह मिलेंगे। ठीक है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, उसका कोई चार्ज लगने वाला नहीं है। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ एग्जाम को लेकर के कि दस अक्टूबर है क्यों लिखा गया है। तो फ्रेंड्स आप लोग जैसे होता है ना डेट के पीछे भागते हैं, लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ आपको डेट के पीछे नहीं भागना चाहिए। आपका एग्जाम जो है अक्टूबर में होने की पॉसिबिलिटी है, ठीक है, लेकिन मैं बाकी यूट्यूबर्स से हंड्रेड परसेंट दावा नहीं करता हूँ कभी भी, क्योंकि उससे भी आगे आपका डेट जा सकता है। और जैसे मैं बोला ना कि अगले साल की पॉसिबिलिटी बताया था, तो उसकी पॉसिबिलिटी का क्या क्या रीज़न था। रीज़न ये था कि जैसे कि टीसीएस लगभग कन्फर्म होती है तो टीसीएस इधर थोड़ा बिजी चल रही है। ठीक है, आपको मालूम है कि मतलब जून दो हज़ार तेईस तक पूरा एसएससी ने टीसीएस को बुक कर रखा है, बीच में जो अगस्त, अगस्त का महीना है तो उसमें आईबीपीएस ने उसको बुक कर, कर, कर रखा है। ठीक है, इस वजह से हो सकता है टीसीएस मना कर दे अभी हम एग्जाम नहीं करा पाएंगे। लेकिन एक पॉसिबिलिटी और बन रही है फ्रेंड्स, आप जान रहे हैं इस बार आपका सारा प्रोसेस Rrb वाइज हो रहा है, यानी कि एक Rrb का एग्जाम ये लोग एक दिन में आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं, एक दिन में क्या एक शिफ्ट में कंप्लीट कर सकते हैं, इसमें कोई Doubt नहीं। बस सेंटर क्या है, आप इधर उधर जाएंगे, जैसे ntpc cbt 2 में गए थे तो वैसे इधर उधर सेंटर जाएंगे, लेकिन ये लोग एक शिफ्ट में एक Rrb का आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं, इसमें कोई Doubt नहीं। जैसे आप देखें ntpc cbt 2 एक शिफ्ट में हमारे ख्याल से ये लोग चार Rrb का लिए थे और एक शिफ्ट में चार Rrb से आठ Rrb कराए थे। तो यहाँ पर क्या है, आपका एक शिफ्ट में एक Rrb का आसानी से कंप्लीट कर लेंगे। इस हिसाब से ये लोग बीच बीच में भी एग्जाम करा सकते हैं, यानी कि अक्टूबर से एग्जाम स्टार्ट करा सकते हैं, इसमें कोई Doubt नहीं है। लेकिन जुलाई से कोई एग्जाम नहीं होने वाला। हम बात करें ऑफिशियल नोटिस का फ्रेंड्स, उसमें क्या लिखा रहेगा, तो फ्रेंड्स ये लोग पोस्टपोनमेंट की बात मेंशन कर सकते हैं कि मतलब ड्यू टू अनअवॉइडेबल रीजंस हम जुलाई से एग्जाम नहीं करा पाएंगे। ठीक है, मतलब रीजन लोग शो नहीं करते कभी ना, तो हो सकता है बोल दे या फिर उसके साथ डेट भी घोषित कर दे कि हम अक्टूबर में कराएंगे। अक्टूबर में एक्जैक्ट डेट नहीं देंगे, बस मंथ बता सकते हैं कि हम अक्टूबर से मतलब कि कराने की कोशिश करेंगे, या फिर October first week second week mention कर दे। हमारे ख्याल से एक्जैक्ट डेट तो अभी नहीं दे पाएंगे, और दस अक्टूबर वैसे ही डाला गया क्योंकि हम लोग डेट के पीछे भागते हैं फ्रेंड्स। दस अक्टूबर के पीछे कोई सच्चाई नहीं है, बस हाँ अक्टूबर की पॉसिबिलिटी अभी भी लगातार बनी हुई है। जुलाई से आपका कोई एग्जाम नहीं होने वाला है। जो लोग जुलाई से बोल रहे थे, बोले दस जून तक आपका ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा, देख चुके दस जून तक कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया। नोटिस जरूर आएगा फ्रेंड्स, बट पोस्टपोनमेंट का आएगा, उसमें बताया जाएगा अभी एग्जाम हम नहीं करा पाएंगे, और हो सकता है आगे का डेट मेंशन कर दिया, डेट नहीं मतलब कम से कम मंथ या वीक मेंशन कर दिया कि हम अक्टूबर से या फिर October first week second week जब भी कराएंगे, या फिर सितंबर लास्ट वीक भी पॉसिबिलिटी बन सकती है, उससे कराएंगे। इसका नोटिस आपको देखने को मिल सकता है। तो नोटिस को लेकर आप लोग परेशान मत होइए, केवल अपने प्रिपरेशन पर फोकस करिए, बाकी किसी बात पर आप ध्यान मत दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you, जय हिंद, जय भारत।